मार्केट इतनी बढ़ने के बाद भी क्या इन्वेस्टमेंट के अभी भी मौके हैं? क्या कुछ ऐसे शेयर्स हैं जिनको हम अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं और वो value stocks हों? मार्केट में हमेशा मौके हैं और अभी भी आपके पास काफ़ी सारे मौके हैं और अच्छे शेयर्स भी हैं जो आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो और सही लेवल पर एंट्री बना के प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ प्रॉफिट बना भी सकते हो। कुछ जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं उनको डिविडेंड्स वगैरह भी चाहिए होते हैं, वो भी आपका क्राइटेरिया फुलफिल करता है। आइए डिस्कस करते हैं आज एक ऐसे ही स्टॉक पे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आप दूसरों से शेयर भी करिए ताकि उनको आइडिया लगे, और वीडियो के साथ पूरा बने रहिएगा ताकि समझ में करना क्या है। R E C ltd आप लोगों ने नाम सुन रखा होगा, या जिन लोगों के पास हो सकता है पहले से stock market में उनके पास स्टॉक पड़ा भी हो, पर जिनके पास नहीं है तो इसमें देख सकते हैं। मार्केट कैप जो है आपकी वो तीस हज़ार करोड़ के ऊपर की है। करंट प्राइस आपका वन फिफ्टी थ्री का है। बुक वैल्यू अगर आप गौर करेंगे तो टू फोर्टी टू की है। That means कि जो स्टॉक है अभी अपनी बुक वैल्यू से डिस्काउंट में मिल रहा है। स्टॉक का पी है थ्री पॉइंट टू फाइव का, आर ओ सी आपका nine point two nine percent का, आर ओ ई है आपका twenty one point five percent का। अगर हाई की बात की जाए तो आप देख सकते हो वो आपका वन सिक्सटी नाइन के अराउंड है और लो है आपका one zero seven. Dividend yield काफ़ी अच्छी है, दस की फेस वैल्यू के साथ eight point two nine percent की। R E C की देखिए हम वेबसाइट पे आ गए हैं, थोड़ा देख लेते हैं कंपनी करती क्या है। बेसिकली एक नवरत्न कंपनी है जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर आती है। ये एक leading infrastructure finance company है और जो इनकी business activities हैं वो आप देख सकते हो। फाइनेंशियल financial assistance जो है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड हो गया, स्टेट गवर्नमेंट हो गया, आपके power sector value chain हो गया, उससे रिलेटेड जो प्रोजेक्ट होते हैं उनको फाइनेंसिंग, ये सारी सब चीज़ें जो हैं आप कंपनी ये करती है। बाकी डिटेल्स आप कंपनी की वेबसाइट पे खुद भी देख सकते हैं। आइए ओनरशिप पैटर्न की बात करते हैं। जो अभी सितंबर क्वार्टर में है, जो प्रमोटर होल्डिंग्स है वो है fifty two point six three percent की। म्यूचुअल फंड भी इसमें होल्ड करते हैं जो कि आपका nine point two nine percent. Insurance companies भी इसको होल्ड करती हैं जो कि आपका point one two percent. F P Is की अगर आप देखो तो होल्डिंग है वो आपकी इस क्वार्टर में बढ़ के आई है लास्ट क्वार्टर से, जो कि है twenty six point eight two percent. Financial institution bank भी इसमें होल्ड रखते हैं, individual इन्वेस्टर्स भी इसमें आप देख सकते हो six point zero seven percent का, अदर्स में फाइव परसेंट। तो कुछ होल्डिंग ऊपर नीचे होती रहती हैं, अपने सबका क्राइटेरिया होता है उसके अकॉर्डिंग। स्टार इन्वेस्टर्स की बात की जाए तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड हो गया आपका, H D F C trust trustee company limited हो गया आपका, एल I C हो गया, यू बी एस प्रिंसिपल हो गया, the Prudential insurance company limited, ये सब इनमें से आप देख सकते हो स्टार इन्वेस्टर्स हैं। इन्वेस्टमेंट गुरु चेकलिस्ट की बात की जाए तो बेंजामिन ग्राहम आप देख रहे हो हंड्रेड परसेंट क्राइटेरिया, बहुत कम होता है ऐसा, हंड्रेड परसेंट क्राइटेरिया जो है फुलफिल कर रहा है। जो इनके तेरह आउट ऑफ तेरह क्राइटेरियाज हैं वो इसमें पास आउट हो रहे हैं। वॉरेन बफेट एटी सेवन परसेंट हो रहा है, पीटर लिंच आपका सिक्सटी टू परसेंट हो रहा है, William J O'Neill fifty five percent हो रहा है, जेम्स आपका फोर्टी परसेंट हो रहा है। तो ओवरऑल आप देखोगे तो एवरेज से अबव है, जो कि एक अच्छी बात है स्टॉक के लिए। देखिए क्वार्टरली अर्निंग्स की बात की जाए तो ई पी एस आप देख रहे हो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्लस आपका वाई ओ वाई दोनों ही इंप्रूव कर रहा है। Same goes with the sales, sales भी आपकी क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंप्रूव कर रही है और अगर आप देखते हो वो आपकी वाई ओ वाई भी इंप्रूव कर रही है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। नॉर्मली हर एक स्टॉक में ऐसी चीज़ नहीं देखने को मिलती इस रेट में। तो स्टॉक अगर ऐसे परफॉर्म करता रहा तो जो भी इसको होल्ड कर रहे हैं उनके लिए एक अच्छी बात है, डिपेंडिंग अपॉन किस रेट पे एंट्री ले रहे हैं। अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी लेटेस्ट आप देख सकते हो कि जो R E C का क्यू टू नेट प्रॉफिट है वो आपका बढ़ के आया है twenty five point zero five percent का, और जो आप देख सकते हो कि जो स्टैंडअलोन नेट प्रॉफिट है वो आपका इंप्रूवमेंट इसमें हमको देखने को मिल रही है। आपका रेवेन्यू जो है कंपनी का उसमें भी आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। डिटेल्स आप कंपनी की आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हो और कंपनी की वेबसाइट पे जाके या आप किसी भी फाइनेंशियल वेबसाइट पर जाकर डिटेल में भी ये पढ़ सकते हो। शॉर्ट एनालिसिस की बात करते हैं हम लोग, देख सकते हो क्या जो स्ट्रेंथ है वो आपकी टेन है, वीकनेस थ्री है, अपॉर्चुनिटी टू है, थ्रेट्स वन है। स्ट्रेंथ में आप देख सकते हो अगर ओवरऑल देखा जाए शॉर्ट एनालिसिस में तो आपका पॉजिटिव चीज़ों पे ज़्यादा फोकस हो रहा है। जैसे स्ट्रेंथ में आप देख सकते हो कंपनी जो है high T T M E P S growth है, strong annual E P S growth है, जो आपका कैपिटल है उसको सही से यूज़ करे, आर ओ सी आपका जो है इंप्रूव कर रहा है लास्ट टू ईयर से, नेट प्रॉफिट में आपका इंक्रीज देखने को मिल रहा है प्रॉफिट मार्जिन के साथ quarter on quarter, Y O Y में भी ये है। रेवेन्यू जो है आपका वो पिछले चार क्वार्टर से इंप्रूव हो रहा है, प्रॉफिट जो है आपका लास्ट टू क्वार्टर से इंप्रूव हो रहा है, बुक वैल्यू जो है कंपनी की जैसा हमने स्टार्टिंग में भी देखा था लास्ट टू ईयर से इंप्रूव हो रही है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, F Is F P Is जो है अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। वीकनेस में देख सकते हैं जैसे म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग कुछ कम की है, जो कंपनीज हैं इन पर डेप्ट ज़्यादा है, decline in net cash flow, जो कंपनी है वो कैश जो है उतना अच्छे से नहीं जनरेट कर पा रहे हैं, companies not able to generate net cash. Opportunities की बात की जाए जो current T T M P ratio जो है वो लेस देन तीन year five year ten years P पे है। Stock with low P P ratio जो हमने स्टार्टिंग में देखा था वो आपका दस से भी कम है। थ्रेट्स की बात की जाए increasing provision in recent results, तो देखिए हर स्टॉक में कुछ ना कुछ पॉजिटिव बातें होती हैं, कुछ नेगेटिव बातें होती हैं, आपको कोई भी शेयर ऐसा नहीं मिलेगा इसमें सारी चीज़ें पॉजिटिव ही हो, तो हमको ओवरऑल चीज़ें देख के चलना पड़ता है। जैसे जैसे चीज़ें इंप्रूव होती हैं उसमें चीज़ें आपकी शॉर्ट एनालिसिस में भी चेंज होती रहती हैं, बट हमें हर एक चीज़ का देख के चलना है। देखिए ये हमने स्टॉक का मैक्सिमम प्राइस रेंज खोल दिया, इसमें आप ये देख सकते हो कि स्टॉक जो है एक पर्टिकुलर जिगजैग पैटर्न पे चल रहा है। इसने नीचे एंट्री बनाई, उसने बढ़िया रिटर्न बनाया, फिर एग्जिट किया, नीचे आप देख रहे हो कि नीचे गया स्टॉक, फिर वहाँ से ऊपर आया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर आया। और आप देख सकते हो कि स्टॉक जो है आपका वो दो हज़ार दस में आपका one ninety one rupees plus भी गया है, उसके बाद फिर देखिए स्टॉक नीचे आया, फिर आप देखो आपका टू थाउजेंड फोर्टीन में आपका ये फिर वही एक सौ नब्बे रुपये के अराउंड गया, फिर वहाँ से नीचे आया। दो हज़ार सत्रह में तो आप देख सकते हो कि दो सौ रुपये प्लस भी चला गया था स्टॉक, फिर नीचे आया स्टॉक, फिर वहाँ से जिसने एंट्री बनाई बढ़िया मिला। सेम आपका दो हज़ार बीस में मार्च में हुआ था कोविड के टाइम, उस समय तो बहुत सारे स्टॉक्स भी नीचे गए थे, बट जिसने भी एंट्री बनाई उसने एक बढ़िया प्रॉफिट बनाया इस स्टॉक में। अभी लेटेस्ट क्या करना है देखते हैं चार्ट पे। ये काफ़ी सारे लोग ऐसे भी होंगे जिनके पास हो सकता है शेयर पहले से पड़ा हो, तो जब तक स्टॉक एक सौ पैंतीस रुपये मोटा मोटा एक सौ तीस रुपये के ऊपर है तब तक तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट लेटेस्ट क्या करना है ये देखते हैं। अभी रिसेंटली जो स्टॉक सपोर्ट ले रहा है वो आप देख सकते हो आपका वो ले रहा है आपका वन थर्टी नाइन रुपीज़ के अराउंड, यानी वन थर्टी फाइव के आसपास ये सपोर्ट लेता है। वहाँ से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है आपका वन सिक्सटी फाइव के अराउंड, then one seventy के अराउंड। तो जिनको नई पोजीशन बनानी है तो वो क्या कर सकते हैं, वो वेट कर सकते हैं आपका वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास आने का, वहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। और अभी करंटली या तो स्टॉक जो है आपका ये आपका एक सौ साठ रुपये तोड़ के टिकता है तो वहाँ पोजीशन बना सकते हैं, इसमें आपका स्टॉप लॉस यही रहेगा आपका वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का। दूसरा आप ये कर सकते हो कि कुछ शेयर्स आप अभी लीजिए, ठीक है, वन फोर्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड अगर वहाँ पे सपोर्ट लेता है तो वो आपका ऊपर जाता है, वरना वेट करिए वन फोर्टी फाइव, मतलब हर पाँच रुपये की गिरावट पे आप ऐड कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपका वही रहेगा वन थर्टी रुपीज़ का। मेजर इसमें ब्रेकआउट आएगा आपका वही है वन सेवेंटी रुपीज़ तोड़ के टिक जाता है तो वहाँ से एक बढ़िया मूवमेंट हमको देखने को मिल सकता है। पहले भी अगर आप देखो तो इसने वहीं पे वन सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड ही रेजिस्टेंस फेस किया था।
और ओवरऑल जो उसके बाद का रेजिस्टेंस बनेगा वो बनेगा आपका वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ का, जो कि पहले भी इसने फेस किया है। तो वन सेवेंटी फाइव इसका एक मेजर रेजिस्टेंस है, वो तोड़ के टिकता है तो उसमें नई मूवमेंट देखने को हमें मिल सकती है। बाकी जिनको नई पोजीशन बनानी है वो लेवल्स आने का इंतजार करें या ब्रेकअप्स में लें। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए तो ये एक एस I P stock है, बाय ऑन डिप्स रखिए। बस स्टॉक जो है आपका वन थर्टी रुपीज़ के ऊपर ट्रेड करता रहना चाहिए, तब तक कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। dividend भी आप देख रहे हो, dividend काफ़ी अच्छा दे रही है कंपनी अपने शेयर प्राइस के हिसाब से, तो dividend भी आपको मिलते रहेंगे। बाकी आप अपना ख्याल रखिएगा। इसमें कोई और क्वेरी होती है, कंफ्यूजन होती है तो कमेंट कर दीजिएगा और दूसरे लोगों से शेयर करिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका thank you.